कैसी चल रही है तैयारी आप सभी लोगों की? आज इस वीडियो के माध्यम से ही आप लोगों को महत्वपूर्ण बोर्ड के प्रश्नों के बारे में बताया जाएगा। जी हाँ, पहली वीडियो में आप लोगों ने देखा, समझा और जाना कई तरह के रचना एवं रचनाकार से संबंधित जो प्रश्न बोर्ड में पूछे जाते हैं उनकी वीडियो आप लोगों ने देखी। उसके बाद दूसरी वीडियो में आप लोगों ने महत्वपूर्ण रचनाकारों के बारे में आप लोगों ने कई चीज़ें समझी, जानी। ऐसे ही प्रश्न आप लोगों से पूछे जाते हैं बोर्ड के एग्जाम में। जी हाँ, तीसरी वीडियो जो कि संबंधित है उपसर्ग एवं प्रत्यय से, और आप लोगों के सामने जो क्वेश्चंस दिए जाएंगे वो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उपसर्ग एवं प्रत्यय से संबंधित। और मैं उम्मीद करता हूँ ये सारे उपसर्ग आप लोग जरूर तैयार करें, सारे प्रत्यय आप लोग जरूर तैयार करें, इन्हीं से ही क्वेश्चंस आएंगे यूपी बोर्ड एग्जाम में। जी हाँ, तैयारी अच्छे से करते चलें। मेरी प्रॉमिस, मेरा वादा है आप लोगों की तैयारी मैं और अच्छे से निखार लाता रहूँगा। हर एक वीडियो में आप लोगों को कुछ ना कुछ समझाता रहूँगा। बस आप लोगों को एक्टिव रहना है, ऑनलाइन पूरी वीडियो में एंड तक एक्टिव रहना है, जिससे आप लोगों को अच्छे से तैयारी आप लोग कर सको। जी हाँ, तैयारी अच्छे से करने के लिए आप लोगों को लास्ट तक वीडियो ज़रूर देखनी पड़ेगी। कई बातें मैं बताता हूँ जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती हैं बोर्ड के एग्ज़ाम में। जी हाँ, सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो बात है वो आप लोगों को प्रश्न को समझना है। कई प्रश्न जो आप लोग गलत करके चले आते हो बोर्ड के एग्ज़ाम में, आप लोगों को पता नहीं चल पाता कि उसमें गलती क्या थी, वही मैं आज आप लोगों को इस वीडियो में समझाने वाला हूं। जी हाँ, एंड तक वीडियो देखें, हर एक पॉइंट वादा करता हूं मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए। जी हाँ, आप लोगों की एक भी गलती मैं कोशिश करूंगा कि बोर्ड के एग्ज़ाम में कभी ना हो। जो बेसिक्स गलतियां हर स्टूडेंट करता है वो आप लोगों से बिल्कुल भी ना हो। जी हाँ, चलिए देख लेते हैं उपसर्ग और प्रत्यय से संबंधित कौन सी मोस्ट इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपको जाननी है। चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए जान लेते हैं कौन-कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट उपसर्ग हैं जिसके बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए। उपसर्गों के मेल से एक-एक शब्द बनाने के लिए आप लोगों से बोर्ड के एग्जाम में जरूर पूछता है। सबसे पहले कई स्टूडेंट को उपसर्ग के बारे में नहीं पता होता है, उसके बारे में मैं कुछ बातें बता देता हूं। जी हाँ, उपसर्ग होते क्या हैं, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है क्या उपसर्ग। जी हाँ, वे शब्दांश या फिर शब्द के जो अंश किसी शब्द या मूल शब्द के आगे जुड़कर उस शब्द का अर्थ बदल दें, उन शब्दांश को ही उपसर्ग कहते हैं। ध्यान रखिएगा, मूल शब्द की बात की गई है। अगर कोई मूल शब्द के आगे कोई शब्दांश जुड़ जाता है और उस मूल शब्द का अर्थ बिल्कुल बदल जाता है, तब आप कहोगे कि उसमें उपसर्ग जुड़ा है। जी हाँ, मूल शब्द होना चाहिए। कई स्टूडेंट यहीं पर गलती करते हैं कि अपने मन से कोई भी शब्द बना देते हैं जिसका कोई भी निरर्थक अर्थ रहता है, या फिर ऐसा शब्द बना देते हैं जो अपने आप में मूल शब्द रहता है, उसी मूल शब्द को वो लोग लिख के चले आते हैं, उसमें कोई भी उपसर्ग ऐड नहीं होता है।
जी हाँ, ध्यान रखिएगा, ऐसे शब्द अगर बोर्ड के एग्जाम में आप लोग लिख के आओगे तो आप लोगों को अंक मिलने वाले नहीं हैं। किसी भी मूल शब्द के आगे अगर कोई शब्दांश जुड़ा है तभी उस उसको उपसर्ग माना जाएगा, अन्यथा उसे उपसर्ग नहीं माना जाएगा। ये बात का ध्यान रखना है आप लोगों को कि शब्द बनाते समय उसी शब्द को बनाएं जिसके आगे शब्दांश जुड़ा हो। ध्यान रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है, कई स्टूडेंट गलत करके आते हैं, इसलिए आप गलती ना करें। और Ubians Classes में आप लोग एक्टिव हैं तो मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों से कहीं भी गलती ना जाए। चलिए, कौन-कौन से उपसर्ग आए हैं बोर्ड के एग्जाम में पूछे जाते हैं, इनके बाहर कभी नहीं कुछ भी आएगा, इसी से ही एग्जाम में ही उपसर्ग पूछे जाते हैं। चलिए देख लेते हैं कितने उपसर्ग आज के इस वीडियो में रखे गए। पहला उपसर्ग जिसका नाम है, जो शब्दांश दिया गया है, जो आपको सबसे आगे जोड़ना है, वो निर है। तो ध्यान रखिएगा, निर रा में हलंत लगा हुआ है, अर्थात जो भी शब्द आगे जोड़ेंगे उसके ऊपर रा की मात्रा चली जाएगी। तो ऐसा कोई भी शब्द बनाएं जिसमें आगे रा की मात्रा ऊपर होती है, तो उम्मीद है आप लोग बना लोगे। तो क्या करना है, निर शब्दांश से ही, उपसर्ग से ही आप लोगों को एक शब्द बनाना है जिसका कुछ ना कुछ अर्थ निकले। निरर्थक मत बनाइएगा, मूल शब्द के आगे ही ये शब्द जोड़ना है। तो पहले मूल शब्द ध्यान में लाइए, उसके आगे ये शब्द लगाइए, तभी इसका अर्थ आप लोगों को समझ में आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का, जो उपसर्ग से संबंधित है, उसी के क्वेश्चन नंबर सेकंड की ओर। क्या है देख लेते हैं। अनु, जी हाँ, अनु से संबंधित आप लोगों को एक शब्द बनाना है। तो अनु से संबंधित एक शब्द क्या बनेगा, इसी के आगे आप लोगों को मूल शब्द जोड़ देना है। और ध्यान रहे, मूल शब्द जोड़ना है, कोई भी अन्य शब्द ना ऐड करें। अन्य शब्द का तात्पर्य जिसका कोई अर्थ ना हो वो बिल्कुल भी ऐड करने का प्रयास मत करें, गलत हो जाएगा आपका उत्तर। अनु के आगे कोई ना कोई मूल शब्द ही ऐड करें। तीसरा उपसर्ग जो आप लोगों के आज के इस पेपर सेट में दिया गया है वो है आ। जी हाँ, आ के आगे बड़ा आ का डंडा लगा है, बड़ी आ की मात्रा है, इसलिए ध्यान दें जो भी शब्द जोड़ें वो आ के आगे ही मूल शब्द जोड़कर ही बनाएं। जी हाँ, मूल शब्द जोड़ना है, इसमें उपसर्ग दिया है आ और मूल शब्द जोड़कर आपको एक शब्द बनाना है। जो भी शब्द आपको को सबसे अच्छा लग रहा है, सबसे सही लग रहा है, जिसमें मूल शब्द जुड़ा है, वही शब्द आप लोग बोर्ड के एग्जाम में लिख के आएँ। और आंसर की, आंसर उत्तर जो अपना है वो व्हाट्सअप जरूर करें, जिससे मैं भी देख लूँ कि आपके उत्तर सही हैं भी कि नहीं है। अगला है उप। जी हाँ, उप शब्दांश है, इसी शब्दांश को जोड़कर आप लोगों को एक नया शब्द बनाना है जिसका कुछ ना कुछ अर्थ निकले। तो उप शब्द एक शब्द बनाना है, सही शब्द बनाएं जिससे आपका उत्तर गलत ना हो सके। इसलिए उप शब्द से संबंधित, उपसर्ग से संबंधित ही कोई मूल शब्द जोड़कर नया शब्द बनाएं। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर अगला है अभी। तो अभी से संबंधित कोई अगर आपको शब्द याद आ रहा है तो अच्छी बात है, नहीं याद आ रहा है तो बनाने का प्रयास करें। ये सारे प्रश्न जो उपसर्ग से संबंधित हैं, ये समस्त प्रश्न बोर्ड के एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और मैं ऐसे ही प्रश्न लेकर आया हूं जो बोर्ड के एग्जाम में पूछने पूछे जाएंगे। जी हाँ, इसलिए तैयारी अच्छे से करें। हर एक प्रश्न के बारे में ज़रूर आप लोगों को जानकारी, कुछ ना कुछ शब्द के बारे में जानकारी जरूर हो। अभी शब्द दिया गया है, अभी उपसर्ग दिया गया है, आपको एक शब्द बनाना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है परि। जी हाँ, परि सबसे ईजीएस्ट है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग परि तो जरूर बना लेंगे। परि से संबंधित आप लोग कोई ना कोई इस शब्दांश से जोड़कर कोई शब्द जरूर बना लेंगे, ऐसा मैं उम्मीद करके चल रहा हूं। परि है। उसके बाद सह, तो सह से संबंधित आप लोगों को एक शब्दांश दिया गया है। इसी शब्दांश को किसी ना किसी मूल शब्द के आगे जोड़कर आप लोगों को शब्द बनाना है। अगर शब्द याद आ रहे हैं तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लाइव चैट के माध्यम से आप लोग शब्द बता सकते हैं और मैं बताऊंगा कि आपका शब्द सही है या फिर गलत है। ध्यान रखिएगा, आप लोगों को सारे क्वेश्चंस आप लोग अपनी कॉपी में लिख रहे हैं, जिसमें बोर्ड के एग्जाम के समय आप लोग इसको तैयार कर सको अच्छे से और आपके अंक में इजाफा हो सके, बढ़ सके। अंतर ध्यान रखना, अगर आप लोग तैयारी नहीं अच्छे से करोगे तो अंक गिरना संभव है, क्योंकि हिंदी विषय एक ऐसा विषय होता है जिसमें मार्किंग बड़ी ही हार्ड रहती है। अगर आपने उत्तर सही लिखा है तो आपको अंक पूरे मिलेंगे, अगर कहीं पर भी गलती की है तो अंक मिलना स्वाभाविक नहीं है। जी हाँ, सह शब्दांश से मिलकर एक शब्द बनाना है, पीछे इसके क्या लगाना है, सह के पीछे आपको मूल शब्द लगाना है, जबकि उपसर्ग में जो उपसर्ग शब्दांश होते हैं वो आगे जुड़े होते हैं, बाकी मूल शब्द पीछे ही जोड़ना है, ये ध्यान रखना है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, सु। जी हाँ, अगला प्रश्न है सु। सु से संबंधित आप लोगों को, सु उपसर्ग से संबंधित आप लोगों को एक शब्द बनाना है जिसका अर्थ निकले। उसके बाद आप लोगों से पूछा जा रहा है एक अन्य उपसर्ग जिसका शब्दांश दिया हुआ है अधि, तो अधि से संबंधित आप लोगों को एक शब्द बनाना है। चलिए बनाती चलिए, बनाते चले। और आगे क्या है, अप शब्दांश दे दिया गया है। अप शब्दांश से संबंधित आप लोगों को एक शब्द बनाना है। दसवां है अप, आप लोगों को अप से संबंधित एक शब्द बनाना है। जी हाँ, ये सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए कोशिश करें सारे शब्दों के अर्थ या फिर सारे शब्दों के जो भी मूल शब्द आप लोग जोड़ रहे हैं वो कमेंट बॉक्स में ही बताते चलें। अगर कुछ गलत होगा तो मैं बताता चलूंगा। अगला है इलेवेंथ अन। तो अन से संबंधित आप लोगों को एक शब्दांश ये दिया गया है, अन्य शब्दांश दे दिया गया है। इसी से संबंधित, इसी उपसर्ग से संबंधित आप लोगों को एक शब्द बनाना है जिसका अर्थ निकलना चाहिए। अनर्थक मत बनाइएगा, निरर्थक मत बनाइएगा, इसलिए ध्यान से समझते चलिए। परा शब्द दे दिया गया है, परा शब्दांश दे दिया गया है। इसी परा शब्दांश को आप लोगों को किसी शब्द के, किसी मूल शब्द के आगे ही जोड़ देना है। तो मूल शब्द आप लोगों को ध्यान में होना चाहिए। परा एक शब्दांश है जो उपसर्ग माना जाता है। इसी उपसर्ग की सहायता से आप लोगों को एक नया शब्द बनाना है। तो परा से संबंधित आप लोग एक शब्द जरूर बनाएं। आखिरी है उपसर्ग जो पूछा जा रहा है आज के इस वीडियो में, सम। जी हाँ, सम के आगे हलंत लगा है, इसलिए ध्यान दें ये हलंत लगता है तब जब इसका शब्द आप लोग बनाएंगे तो ये अंग की मात्रा ऊपर चली जाएगी, माँ की मात्रा ऊपर चली जाएगी, आधा माँ हो सकता है, इसलिए ध्यान से समझ के ही शब्द बनाएं। ये शब्दांश जितने भी दिए गए हैं ये बोर्ड के एग्जाम में हमेशा पूछे जाते हैं, इन्हीं शब्दांशों से ही आप लोगों का बोर्ड का पेपर बनेगा, इसलिए ये सारे उपसर्ग जो यहाँ पूछे गए हैं इसकी तैयारी ज़रूर कर लें। और तैयारी जितनी अच्छी करोगे आपको आंसर्स के नंबर उतने ही अच्छे मिलेंगे। इसलिए कहीं कोई शब्द बनाते समय अगर कोई स्पेलिंग की मिस्टेक हो रही है तो अभी से तैयारी कर लें। स्पेलिंग मिस्टेक हो गई तो आप लोगों को अंक मिलना बिल्कुल नहीं मिलेगा, इसलिए अच्छे से प्रिपेयर रहें। चलिए अब हम लोग बात करेंगे कुछ प्रत्ययों की, और प्रत्यय होते क्या होते क्या हैं इसको थोड़ा मैं बता देता हूँ। वे शब्दांश जो किसी मूल शब्द के पीछे जुड़ते हैं, पीछे जुड़कर उस शब्द का अर्थ बदल देते हैं, उन शब्दांश को प्रत्यय कहते हैं। जी हाँ, बिल्कुल उल्टा था उपसर्ग का, बिल्कुल उल्टा होता है प्रत्यय। और बोर्ड के एग्जाम में आप लोगों से दो प्रत्यय पूछे जाते हैं, एक एक शब्द पूछा जाता है तो दो अंक आपको इसके दिए जाते हैं, जबकि उपसर्गों में ऐसा नहीं था। उपसर्गों में तीन उपसर्गों से एक एक शब्द बनाने के लिए कहे जाते हैं और उसके तीन अंक आपको दिए जाते हैं। सबसे ईजीएस्ट है, लेकिन कई स्टूडेंट्स को मार्क्स नहीं मिल पाते हैं। गलती सिर्फ इतनी हो जाती है कि कोई भी मूल शब्द में वो लोग शब्दांश नहीं जोड़ते हैं, जिस वजह से उनको अंक नहीं मिल पाते हैं, और लिखते समय कई प्रकार की गलतियां कर देते हैं। छोटी ई की मात्रा, बड़ी ई की मात्रा, छोटे ऊ की मात्रा, बड़े ऊ की मात्रा, कई प्रकार की गलतियां होती हैं उनसे। इसलिए सिर्फ एक शब्द बनाएं, वो भी सही बनाएं, कहीं गलती ना हो, किसी भी लेटर में, किसी भी शब्द में गलती ना हो, किसी भी मात्राओं में गलती ना हो, तभी आप लोगों को अंक दिए जाएंगे। ध्यान रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है। निम्नलिखित प्रत्ययों के मेल से एक एक शब्द बनाना है। तो जितने भी प्रत्यय यहाँ दिए गए हैं इन्हीं से संबंधित आप लोगों को प्रत्यय से संबंधित आप लोगों को शब्द बनाना है। और ध्यान रहे, इस सारे शब्दांश अगर आप लोग सही से पढ़ रहे हो, तैयारी सही से कर रहे हो, तो आप लोगों को पूरे नंबर मिलने की मेरी गारंटी है, इसलिए तैयारी अच्छे से करें। चलिए, पहला शब्द जो आई है वो ध्यान रहे, ये आई शब्द आप लोगों को पीछे जोड़ना है, न कि आगे, क्योंकि प्रत्यय हमेशा पीछे जोड़े जाते हैं। तो कोई मूल शब्द ध्यान में आए और उसी मूल शब्द के अंत में आप लोगों को आई जोड़ देना है। जी हाँ, आई जोड़ देना है। अगर आई जोड़ने के बाद मूल शब्द में कुछ परिवर्तन आ जाए तो समझ ले आप लोगों ने सही प्रत्यय शब्द का इस्तेमाल किया है। जी हाँ, आई पीछे जोड़ना है, न कि आगे। चलिए अगला है त्व।
तो आधा ता और वा ये आपको पीछे जोड़ देना है और कोई ना कोई शब्द बनाना है। आप लोग प्रयास तो यही करें कि एक से ज़्यादा अर्थ बनाने का प्रयास करें, क्योंकि बोर्ड के एग्जाम में तो एक ही लिखना है, लेकिन आज के इस टेस्ट पेपर के अकॉर्डिंग आप लोग दो से तीन भी लिख सकते हैं, क्योंकि पता तो चले कि आप लोगों के दिमाग में, आप लोगों के विचार में, आप लोगों के मस्तिष्क में at the time of examination कितने शब्द आ सकते हैं और कौन सा शब्द लिखना सबसे ज़्यादा बेहतर रहेगा, ये मैं बता सकूँ। जी हाँ, एक से ज़्यादा लिखें जिससे मैं बता सकूँ कि कौन सा सबसे ज़्यादा बेहतर है, किसमें आप लोगों को पूरे अंक मिल सकते हैं, किसमें आपके अंक कम हो सकते हैं, ये मैं बता सकूं। इसलिए पहला प्रत्यय आई है, दूसरा प्रत्यय त्व है और तीसरा प्रत्यय जो कि हट है, और हट से संबंधित आप लोगों को एक शब्द बनाना है। हट प्रत्यय दिया हुआ है जो कि पीछे जुड़ता है, किसी न किसी मूल शब्द के पीछे जोड़कर आप लोगों को एक शब्द बनाना है जिसका कुछ ना कुछ अर्थ जरूर निकले। तो हट जोड़ना है पीछे। आगे बढ़ते हैं, आगे दिया है ता। तो ता शब्द या फिर ता जो शब्दांश है ये किसी मूल शब्द के पीछे जोड़ देना है। तो आप लोगों को पता है कैसे जोड़ना है, आप लोगों ने प्रैक्टिस और तैयारी की है, बोर्ड के लिए आप लोग अच्छे से तैयार हो। आज तो ये आप लोगों की तैयारी से संबंधित ये वीडियो बनाई जा रही है जिसमें आप लोग और अच्छे से अपनी तैयारी को और निखार ला सको। जी हाँ, ता शब्दांश है, इसी ता शब्दांश जो कि एक प्रत्यय के रूप में यहाँ पर दिया है, आप लोगों को इससे संबंधित एक शब्द बनाना है। कोशिश करें दो या दो से अधिक बना दें तो और अच्छी बात है। अगला है वट। तो वट से संबंधित, जी हाँ, वट से संबंधित प्रत्यय जो कि है, शब्दांश जो कि है, इसी से संबंधित एक प्रत्यय शब्द बनाना है। एक पीछे इसके प्रत्यय लगा के आप लोगों को एक शब्द बनाना है, ये वट लगा हो पीछे और एक शब्द बनाना है। चलिए कमेंट बॉक्स में भी आप लोग बताते चल सकते हैं, आप लोग तैयारी कितनी अच्छी है ये पता कर बताते चलें। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ के आगे नेक्स्ट जो शब्द दिया गया है बोर्ड के एग्जाम में, ये सारे क्वेश्चंस पूछे गए, ध्यान रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है, इसलिए आज प्रयास करें हिंदी विषय की पूरी वीडियो आप लोगों को पूरे दिन दिखाई जाएगी और मैं उम्मीद करता हूँ सारी वीडियो में आप लोग एक्टिव जरूर रहोगे। ध्यान रहे आज हिंदी विषय है तो हो सकता है कल के दिन इंग्लिश विषय मैं बताऊं आप लोगों को। आप लोग इसी तरह से एक्टिव जरूर रहें जिसमें आप लोगों की तैयारी और अच्छे से कराई जा सके। ये लाइव वीडियोज़ जो आप लोगों को दी जा रही हैं, फ्री प्रमोशंस वीडियोज़ हैं, आप लोग इस महीने इस वीडियो को जरूर देख लें क्योंकि हो सकता है ये आने वाले दिनों में पेड प्रमोशन में चली जाएं और आप लोगों को दिखाई बिल्कुल ना दें। इसलिए सारी वीडियोस लाइव एक्टिव होकर देख सकें तो और अच्छी बात है, क्योंकि बाद में ये वीडियो दिखाई देने वाली नहीं है और मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग लाइव वीडियो में ही सारे अपने कन्फ्यूजन पूछ लोगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। पन शब्द शब्दांश दे दिया गया है और इसी से संबंधित आप लोगों को एक शब्द बनाना है। जी हाँ, पन जो है एक शब्दांश है, प्रत्यय के रूप में उपयोग किया जाता है और किसी न किसी मूल शब्द के पीछे जुड़ा होता है और उस मूल शब्द का अर्थ बदल देता है। तो पन का अर्थ जो भी हो वो तो बाद की विषय है, लेकिन आपको एक शब्द बनाना है जिसमें पन प्रत्यय का प्रयोग किया गया हो। जी हाँ, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, इस प्रत्यय से संबंधित अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। क्या पूछा गया है देख लेते हैं। इसमें सिंपली पूछा गया है आलू। जी हाँ, आलू शब्द आना चाहिए, ध्यान रहे आलू अलग होता है और आलू अलग होता है, इसलिए ला में छोटे ऊ की मात्रा ही आनी चाहिए। जो भी प्रत्यय शब्दांश से संबंधित आप लोग जो भी प्रश्न बनाएं, जो भी शब्द लिखें, उसमें लास्ट में छोटे ऊ की मात्रा आनी चाहिए, आलू आना चाहिए, इसलिए मूल शब्द का ध्यान में रखते हुए ही शब्द बनाएं। जी हाँ, आलू। अगला है आइन। तो आइन शब्द लास्ट में आना चाहिए और मेन शब्द आगे आना चाहिए, तब जाके कोई एक शब्द आपको बनाना है। तो आइन एक प्रत्यय शब्दांश है जो किसी मूल शब्द के पीछे जुड़ा होता है। जी हाँ, आइन शब्दांश जो कि किसी मूल शब्द के पीछे ही जोड़ना है। और आगे देखते हैं कौन सा प्रत्यय शब्दांश दिया है। अक दिया है, तो अक दिया है, ये शब्दांश जो है, ये दोनों शब्द किसी ना किसी, ये दोनों जो शब्दांश हैं, ये शब्द के कुछ अंश हैं, ये दोनों शब्दांश लास्ट में आप लोगों को किसी मूल शब्द के अंत में जोड़कर एक शब्द बनाना है जिसका कुछ ना कुछ अर्थ होना चाहिए। इसलिए ध्यान से समझें, ध्यान से अपने उत्तर को कॉपी में लिखें और ध्यान से अपनी समस्या के निवारण के लिए पूछते चलें। कहीं कोई डाउट है, कहीं कोई कंफ्यूजन है, पूछते जरूर चलें, जिसलिए आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात गलत ना हो सके बोर्ड के एग्जाम में आप लोगों का कोई भी प्रश्न का उत्तर गलत ना हो सके, इसलिए एक्टिव रहना है, पूरी वीडियो में एंड तक बने रहना है। चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और अपने दोस्तों से इस चैनल की लिंक को जरूर शेयर कीजिए, किया कीजिए, जिससे आने वाले दिनों में और ज़्यादा वीडियो लेकर आऊँ और मेरी और ज़्यादा स्टूडेंट्स वीडियो देखें, जिससे मुझे कुछ ना कुछ इसका लाभ हो सके। चलिए आखिरी वीडियो, आखिरी क्वेश्चन है इस प्रत्यय शब्दांश से संबंधित। अनीय शब्द है, ये अनीय शब्दांश जो है इसको किसी मूल शब्द में पीछे की तरफ अगर जोड़ते हैं हम लोग और कोई ना कोई शब्द बन के आता है तो वो कौन सा शब्द होगा जो आप लोग बोर्ड के एग्जाम में लिख के आओगे। जी हाँ, बोर्ड के एग्जाम में तो बाद की बात है, फिलहाल आज के इस टेस्ट पेपर में, आज के इस प्रैक्टिस पेपर में आप लोग अनीय शब्दांश से संबंधित जो भी शब्द बनाएंगे वो क्या होगा, कमेंट बॉक्स में या तो कमेंट करके लिख सकते हैं या फिर कॉपी में जरूर लिखें। इसलिए कमेंट बॉक्स का तो मुझे ध्यान नहीं रहेगा, मैं देखता चल रहा हूँ लाइव चैट के माध्यम से, मुझे देख रहा है कहीं कोई गलती होगी तो लाइव चैट के माध्यम से मैं बता दूंगा। लेकिन इस सारे क्वेश्चंस को अपनी कॉपी में जरूर लिखें, एक प्रैक्टिस कॉपी जरूर बना लें, हिंदी विषय की अलग बनाएं, इंग्लिश विषय की अलग बनाएं, मैथ्स की अलग बनाएं, सोशल साइंस की अलग बनाएं, साइंस की अलग बनाएं। जी हाँ, जिससे आप लोगों को at the time of examination day, जी हाँ, एग्जाम के दिनों में आप लोगों को हर एक कॉपी अलग-अलग तरीके से मिल सके, जिसमें कोई भी कंफ्यूजन आप लोगों को ना हो।
जी हाँ, आखिरी था शब्दांश प्रत्यय से संबंधित। इसके बाद मैं उम्मीद कर रहा हूँ इस सारे शब्दांशों को आप लोग जरूर से जरूर, जरूर से जरूर कॉपी में लिख के तुरंत भेजेंगे मेरे व्हाट्सअप नंबर। नंबर आप लोगों को पता ही होगा, मैं जानता हूं, मुझे उम्मीद है आप सभी लोग व्हाट्सअप से ज़रूर जुड़े हैं और मैं ये भी उम्मीद करके चल रहा हूं कि आप लोग तैयारी सबसे ज़्यादा तेज़ी से कर चुके हैं, कर रहे हैं, Ubians Classes से जुड़े हुए हैं, चैनल को सब्सक्राइब किए हुए हैं और बेल आइकन जरूर प्रेस किया होगा, जिससे आप लोगों को इस तरह की नोटिफिकेशन मिलती जाती है और आप लोग तुरंत लाइव आकर दिखाते हो किस प्रकार से आप लोगों की एक्टिविटी इतनी ज़्यादा सबसे अच्छी चल रही है, आप लोग तैयारी सबसे अच्छी चल रही है, आंसर्स आप लोगों के मिलते जाते हैं। इसका मुझे बहुत बहुत जो है अच्छा लगता है कि आप लोग वीडियोस के जो भी फीडबैक होते हैं आप लोग भेजते रहते हो, सम, समझते रहते हो। धन्यवाद पूरी वीडियो देखने के लिए।